21 अगस्त यानी कि आज पूरा भारत बंद रहेगा। एससी-एसटी रिजर्वेशन पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जवाब देते हुए आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति ने आज भारत बंद का ऐलान किया है। किसी भी तरह के तनाव से बचने के लिए राज्यों के हर जिले में पुलिस तैनात कर दी गई है। अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आखिर भारत बंद करने का फैसला क्यों लिया गया। तो आपको बता दें कि ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के खिलाफ लिया गया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को एससी एसटी ग्रुप के अंदर सब कैटेगरी बनाने के लिए कहा है। कोर्ट के मुताबिक जिन लोगों को वास्तव में इसकी ज़रूरत है उन्हें रिजर्वेशन में प्राथमिकता मिलनी चाहिए। कोर्ट के इस फैसले के बाद बहस छिड़ गई है। ऐसे में इस फैसले के खिलाफ आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति की ओर से इस फैसले का विरोध किया जा रहा है और पूरे भारत में बंद का ऐलान किया गया है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इस विरोध प्रदर्शन का उद्देश्य क्या है। आपको बता दें कि आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती दे रही है। ये संगठन चाहता है कि कोर्ट इस फैसले को पलट दे। माना जा रहा है कि आरक्षण संघर्ष समिति को कई सामाजिक और राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट मिल सकता है। वहीं बसपा की ओर से भी समर्थन मिल गया है। आपको बता दें कि बसपा 32 साल बाद किसी मुद्दे को लेकर सड़क पर उतर रही है। ऐसे में अगर आप कामकाजी हैं या किसी काम से आपको घर से बाहर निकलना पड़ रहा है तो सबसे पहले जान लीजिए कि आज क्या खुला रहेगा और क्या बंद रहेगा। बात करते हैं भारत में किन सुविधाओं पर असर पड़ेगा। फिलहाल इसे लेकर कोई आधिकारिक घोषणा तो नहीं की गई है। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सभी बाजार बंद रहेंगे। वैसे तो मार्केट ऑर्गेनाइजेशन ने अब तक इस बात की पुष्टि नहीं की है। माना जा रहा है कि बंद का असर पब्लिक ट्रांसपोर्ट और प्राइवेट ऑफिसेज पर पड़ सकता है, लेकिन एम्बुलेंस और इमरजेंसी सर्विसेज चालू रहेंगी। भारत बंद के बावजूद सरकारी ऑफिस, बैंक, स्कूल, कॉलेज और पेट्रोल पंप भी चालू रहेंगे। इसके अलावा मेडिकल, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ट्रेन और बिजली सेवाएं भी खुली रहेंगी। अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो आपको बता दें कि पश्चिम उत्तर प्रदेश को काफ़ी संवेदनशील माना जा रहा है, जिसके चलते यहाँ पुलिस को हाई अलर्ट पर रखा गया है। विरोध प्रदर्शन के दौरान जनता की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए अधिकारी सख्त कदम उठा रहे हैं। यहाँ ज्यादा संख्या में पुलिस बल को तैनात किया गया है। साथ ही यहाँ होने वाले किसी भी धरना प्रदर्शन पर भी पैनी नजर रखी जा रही है। आपको बता दें कि इस साल ये कोई पहली बार भारत बंद नहीं हो रहा है। इससे पहले फरवरी 2024 में किसान संगठनों ने अपनी मांगों को लेकर 16 फरवरी को भारत बंद का ऐलान किया था। हालांकि भारत के ज़्यादातर हिस्सों पर इसका कोई असर दिखाई नहीं दिया, लेकिन किसानों के आंदोलन की वजह से पंजाब और हरियाणा में लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए AajTak Bharat के साथ।